Hello friends, welcome back. आज हम बात करेंगे पीवीआर आइनॉक्स का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीज़न है कि आपको ये बताना कि अगर आप टेक्निकल के ऊपर अपनी एक्सपर्टाइज रखते हैं, फंडामेंटल को और बिजनेस को ठीक तरीके से समझते हैं, तो स्टॉक मार्केट में पैसे कमाना काफ़ी आसान है। जो लोग मुझे फॉलो करते हैं उनको पता है कि मैं एक बॉटम बायर हूँ। मैं हमेशा अच्छे स्टॉक को बॉटम में खरीदना पसंद करता हूँ। इस स्टॉक को मैंने निचले लेवल पे बाई किया है, तो मेरी स्ट्रेटजी क्या है, इस स्टॉक को मैं कहाँ पे सेल करने वाला हूँ, इस स्टॉक में मेरी प्रॉफिट बुकिंग कहाँ होगी, ये स्टॉक और कितना ऊपर जा सकता है, इन सारी चीज़ों को आज के वीडियो में समझेंगे। लेकिन ये बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं होगा, आप मेरे ट्रेड को कॉपी नहीं करेंगे। आपका पर्पस यहाँ पे सिर्फ अपनी लर्निंग पे फोकस करना है। कोई भी फाइनेंशियल डिसीजन आप अपने रिस्क पे लेंगे। मैं एक ट्रेडर हूँ, मैं ट्रेडिंग करता हूँ, इसके लिए मुझे अपने स्किल को शार्प करना होता है, इसके लिए मुझे रोज़ मेहनत करना होता है। तो मेरे काम करने का तरीका क्या है मैं एक बार आपको बता दूँ। ये है ट्रेडिंग व्यू और मेरे पास होते हैं मल्टीपल वॉच लिस्ट। जैसे आप देखो यहाँ पे ये है निफ्टी 500, निफ्टी 1000, इसके अलावा यहाँ पे आपको ये नैस्डैक का होगा, यूएस मार्केट का हो गया, Nifty 100, Nifty 200, Nifty small cap 250, Nifty small cap 400। ये जितने भी सारे वॉच लिस्ट हैं इसमें एक एक स्टॉक को मैं मैनुअली चेक करता हूँ, क्योंकि मेरा यहाँ पे कोई फ्रेंड नहीं बैठा है जो मुझे बताएगा कि मनीष इसको बाई कर लो और इसको सेल कर लो। जब मेरा पैसा होता है तो एनालिसिस मेरी होनी चाहिए, किसी की सुनकर मैं काम नहीं करता। तो मैं एक एक स्टॉक को यहाँ पे देखता हूँ और उसमें से जो भी स्टॉक अच्छा लगता है उसको मैं मॉनिटर करता हूँ और जैसे ही मेरे बाइंग लिस्ट में आता है, बाइंग जोन में आता है, मैं उसको बाय करता हूँ। और इसके अलावा जो भी चार्ट मुझे अच्छा लगता है उसको मैं कम्युनिटी में पोस्ट करता हूँ। एक महीना पहले मैंने एक यहाँ पे पोस्ट डाला था कि PVR Inox making rounding bottom, good business good share holding pattern, आप अपनी एनालिसिस करें। ये पोस्ट डालने का मतलब ये होता है कि आप भी चार्ट पैटर्न पे अपनी पकड़ बनाएं और सीखें। तो अगर आपने कम्युनिटी में ज्वाइन बटन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप ले लेना, टेक्निकल में आपकी काफ़ी हेल्प होगी। अब वापस से यहाँ पे ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। इसके लिए मैं हमेशा डेली टाइम फ्रेम का यूज करता हूँ। अब आप ध्यान से देखना कि यहाँ पे किस तरीके का चार्ट पैटर्न बन रहा है। तो अगर आप देखोगे तो ये जो स्टॉक था एक बड़ी रैली में था, ये एक बड़ी रैली थी, उसके बाद से ये नीचे आया, अगेन यहाँ से एक तेजी हुई और अगेन स्टॉक नीचे आ गया। लेकिन अगर आप निचले लेवल पे देखोगे तो निचले लेवल पे एक बेहतरीन चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। आपको मैं एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा, आप इसको ध्यान से देखना क्योंकि चार्ट पैटर्न सारी चीज़ें यहाँ पे बयां करते हैं। तो अगर मैं थोड़ा सा इसको करूँ ओके, तो अगर आप देखोगे तो ये जो जोन था एक प्रीवियस सपोर्ट जोन था जहाँ पे स्टॉक ने सपोर्ट लिया था। स्टॉक नीचे आया, नीचे आने के बाद यहाँ पे सपोर्ट लिया।
अब सपोर्ट कैसे है, क्या ये एक सक्सेसफुल सपोर्ट होने वाला है, इसको आपको कैसे पता करना है? तो अगर आप देखोगे तो जहाँ पे ये सपोर्ट बना है वहाँ पे एक बेहतरीन कैंडल स्टिक पैटर्न बना है। देखो, जब भी सपोर्ट के पास एक बेहतरीन कैंडल स्टिक पैटर्न बनता है तो यहाँ पे ज़्यादा चांसेस होते हैं कि ये जो सपोर्ट है वो अच्छे तरीके से काम करने वाला है। तो पहले उस कैंडल स्टिक पैटर्न को मैं दिखा दूँ जो सपोर्ट पे बना है। ये जो है क्या है, आपको एक बार देखना, मैं एक बार इसको राउंड करता हूँ। ये ये बिल्कुल सपोर्ट पे बना था, इसको बोलते हैं morning star candle stick pattern. Morning star candle stick pattern एक बुलिश पैटर्न है जो तीन कैंडल से मिलकर बनता है। चार्ट में ये कैसे दिखता है इसको मैं आपको एक पीपीटी के द्वारा दिखाने की कोशिश करता हूँ। Morning star candle stick pattern हमेशा बॉटम में फॉर्म होता है, ये तीन कैंडल से बनता है। इसमें क्या होता है कि स्टॉक एक डाउन ट्रेंड में होता है और निचले लेवल पे ये जो सर्किल देख रहे हो ये बनता है यहाँ पे बॉटम, और अगले दिन जब एक बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न बनता है तो ये तीनों कैंडल मिलकर मॉर्निंग स्टार का फॉर्मेशन करते हैं। और नेक्स्ट डे जो चौथा कैंडल बनेगा, अगर ये तीसरा वाला जो ग्रीन कैंडल है इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो ये कंफर्मेशन होता है कि अब स्टॉक में तेजी होगी। तो अगर आप देखोगे तो ये जो चौथा कैंडल है, ये जो तीनों मैंने सर्कल किया है उसके ऊपर जो चौथा कैंडल है इसने यहाँ पे क्लोजिंग दिया था। इसका मतलब ये था कि ये जो सपोर्ट है वो सस्टेन करने वाला है। उसके बाद से स्टॉक में तेजी हुई, लेकिन उसके बाद अगेन स्टॉक ऊपर तो गया लेकिन फिर से स्टॉक नीचे आया। लेकिन सपोर्ट पे अगर आप देखोगे तो ये कैंडल बना, ये वाला जो कैंडल है ये होता है डोजी कैंडल। इस तरीके का कैंडल जब भी सपोर्ट पे बनता है यानी एक बड़ा लो बनता है और वहाँ पे पूरी बाइंग होती है। जितने सारे लोगों ने इस कैंडल के बेस पे ट्रेड लिया होगा उन सबका स्टॉप लॉस यहाँ पे हंट हुआ और वापस से स्टॉक ऊपर गया। यानी यहाँ पे एक बार फिर से सपोर्ट ने अच्छे तरीके से काम किया। इसका मतलब ये है कि ये जो प्लेस है एक अच्छे सपोर्ट की तरह काम कर रहा है और यहाँ पे बाइंग हेवी है। इसके अलावा यहाँ पे एक और पैटर्न बन रहा है जिसको बोलते हैं राउंडिंग बॉटम। अब राउंडिंग बॉटम कैसे बनता है इस चीज़ को मैं आपको दिखा दूँ। तो राउंडिंग बॉटम कुछ इस तरीके से बनता है। इसमें क्या होता है, मैं एक बार इसको हटा देता हूँ। ओके, इसमें क्या होता है कि स्टॉक एक अप ट्रेंड में होता है। तो आप देखोगे ये एक अप ट्रेंड था, उसके बाद से स्टॉक नीचे आता है, ये होता है डाउन ट्रेंड, और निचले लेवल पे होता है एक्यूमुलेशन। अब निचले लेवल पर एक्यूमुलेशन आपको कैसे पता चलेगा? तो निचले लेवल पे जब भी एक्यूमुलेशन होता है तो राउंडिंग बॉटम का वो दूसरा फेज होता है और ये पता चलेगा कि निचले लेवल पे मल्टीपल बुलिश चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन आपको दिखने लगेगा, क्लियरली विजिबल होगा। मैं आपको एक बार फिर से दिखाता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे निचले लेवल पे बुलिश चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। ओके, तो जो लोग टेक्निकल की थोड़ी सी समझ रखते हैं उनको पता होगा कि ये जो है एक डब्लू पैटर्न है। डब्लू पैटर्न या डबल बॉटम एक बुलिश रिवर्सल चार्ट पैटर्न है जो ये बताता है कि यहाँ पे स्टॉक में अब बायर्स बैठे हुए हैं, स्टॉक में एक तेजी होगी। डब्लू पैटर्न में जो स्टॉक होता है एक रेंज में भी आ जाता है। अब रेंज कैसे होता है इस चीज़ को भी आप देख लो। ये आ, मैंने मार्क किया ये, ओके, तो यहाँ पे जो स्टॉक है एक रेंज में आपको दिखाई दे रहा होगा और ये होता है ब्रेकआउट और अगेन ये कंटिन्यूएशन। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे एक्युमुलेशन हो चुका है। अब जो स्टॉक है अपने थर्ड फेज में इंटर कर चुका है। तो थर्ड फेज में जब एंटर कर चुका है तो क्या होगा, तो वापस से स्टॉक वहीं पे जाएगा जहाँ से नीचे आया है, यानी कुछ इस तरीके से। तो ये जो पूरा पैटर्न है राउंडिंग बॉटम का वो पूरा होगा। कैसे पूरा होगा मैं आपको फिर से बता दूँ। यहाँ से स्टॉक नीचे आया था तो ये जो पैटर्न है यहाँ से, अरे सही से आ जा, यहाँ से ये पूरा होगा इस तरीके से। तो ये होता है राउंडिंग बॉटम। अगर ये पैटर्न पूरा होता है तो जो फर्स्ट टारगेट है वो है 1800, लेकिन एक बार जब ये पैटर्न पूरा हो जाएगा तो इसका एक अलग टारगेट निकल के आएगा, वो होगा ये पूरा डेप्थ और इसको रखना है यहाँ पे। तो जो इसका टारगेट आ रहा है सिर्फ टेक्निकल टारगेट, वो आ रहा है 2400 का। अब सवाल आएगा कि मनीष भाई स्टॉक ऊपर क्यों जाएगा, स्टॉक टारगेट अचीव क्यों करेगा? तो इसके बहुत सारे रीज़न हैं। रीज़न ये है कि ये जो बिज़नेस है पीवीआर का काफ़ी अच्छा है, क्योंकि जैसे जैसे लोगों के पास पैसे बढ़े बढ़ेंगे, पैसे आएंगे, लोग मूवी देखने जाएंगे, वहाँ पे खर्चे करेंगे, तो बिज़नेस काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे जो स्टॉक भी लॉस में है इसको देखकर कंफ्यूज नहीं होना है। मैंने मल्टीपल वीडियोस बनाए हैं जहाँ पे स्टॉक लॉस में होता है लेकिन बड़ी तेज़ी आती है। जोमैटो इसका एग्जांपल है, इंडिया मार्ट का भी मैंने एग्जांपल दिया था, बहुत सारे एग्जांपल हैं। अगर हम इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न में जाएँ तो ये काफ़ी अमेजिंग है। यहाँ पे पब्लिक के पास सिर्फ 15% है, 85% कहाँ पे है, स्ट्रॉन्ग हैंड्स के हाथ में है। तो जब 85% लोग इतने पैसे ले, इतनी बड़ी होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं तो डेफिनेटली ये जो स्टॉक है नीचे रहने वाला नहीं है, क्योंकि ये लोग पैसे कमाने हैं, इनको पैसे कमाने के लिए नहीं आते हैं। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ों का कंफर्मेशन है, तो डेफिनेटली यहाँ पे कन्विक्शन हाई हो जाता है। ये होता है स्टॉक मार्केट में काम करने का तरीका, नीचे खरीदना है। यही स्टॉक जब ऊपर आएगा, जब यह टॉप पे आएगा, तो शायद वहाँ पे स्मार्ट लोग प्रॉफिट बुक करेंगे और फिर से वहाँ पे नॉविस बाय करेंगे, क्योंकि उस समय यहाँ पे अच्छी अच्छी न्यूज़ लाई जाएगी ताकि लोग इसमें इंटर करें। Thank you so much.